हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। परमानेंट सरकारी नौकरी का विज्ञापन the directorate of secondary education की तरफ से निकाला गया है। इसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। कुछ कंडीशन है, उन्हें आप जो अगर पूरा करते हैं। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में जो सब्जेक्ट हैं, इसमें 8004 पोस्ट हैं। PGT के अंतर्गत 2915 के लगभग जो है वैकेंसी है। सैलरी काफ़ी अच्छी है, सरकारी नौकरी है। PGT में 22,000 से लेकर 97,000 पर मंथ सैलरी है और TGT के अंतर्गत 14,000 से लेकर 70,000 तक जो है इसमें सैलरी रखी गई है। ठीक है, सब्जेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो PGT के अंतर्गत जो है काफ़ी सब्जेक्ट हैं, जैसे कि हिंदी है, संस्कृत है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, ठीक है, काफ़ी सब्जेक्ट हैं। कॉमर्स वाले कैंडिडेट के लिए भी जो है सब्जेक्ट हैं। चलिए देख लेते हैं इसमें जो है आवेदन करने के लिए सबसे पहले जो कंडीशन है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ, उसके बाद जो है पूरा नोटिफिकेशन देखेंगे। All the applicant should have employment exchange registration number. जितने भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे उनके पास जो है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। अगर नहीं भी है, नहीं भी है तो भी आप लोग आवेदन तभी कर सकते हैं। फॉर्म भरने के बाद जो है रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आप लोग उसके लिए अप्लाई कर दें। They will also be allowed to apply but they have to obtain employment exchange registration number mandatorily before appointment. Appointment यदि आपका हो जाता है उससे पहले आप लोगों, यानी कि उस समय आप लोगों के पास रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। ठीक है, जो रोज़गार पंजीकरण संख्या होती है वो आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, अब चलिए देख लेते हैं ऑल ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की जो वैकेंसी है। पहले भी जो है वैकेंसी मैंने कवर की थी TGT के टीचर्स की, अभी PGT के टीचर्स में जो है सब्जेक्ट मैं आप लोगों को बता देती हूँ। इसमें जो है PGT के लिए आपके पास जो है मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए सब्जेक्ट में। ठीक है, बस इतना ही जो है इसमें मांगा गया है। चलिए देख लेते हैं सब्जेक्ट। इसमें PGT में दो नोटिफिकेशन है, जिसमें एक नोटिफिकेशन में 1385 नंबर ऑफ वैकेंसी है, 32 वैकेंसी इसकी, 32 सब्जेक्ट इस पीडीएफ फाइल में है। जूलॉजी में 32 वैकेंसी है, स्टैटिस्टिक्स में एक वैकेंसी है, सोशियोलॉजी में 14 है, संस्कृत में 23 है। उसके बाद जो है देखें पॉलिटिकल साइंस में 65 है वैकेंसी, फिजिक्स में 41 है, मैथ में 68 है, मणिपुरी में 6 वैकेंसी है, लॉजिक एंड फिलोसफी में 36 है, हिस्ट्री में देखिए हिस्ट्री में जो है 165 वैकेंसी है, हिंदी में 6 है, जूलॉजी में 12 है, ज्योग्राफी में 32 है, फिनांस में 2 है, इंग्लिश में 114 वैकेंसी है, एजुकेशन में 29 है, इकोनॉमिक्स में 78 है, कमर्शियल अर्थमेटिक में 1 है, केमिस्ट्री में 21 है, उसके बाद जो है कमर्शियल अर्थमेटिक्स में एलिमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स में एक वैकेंसी है। बिजनेस स्टडीज़ में भी दस वैकेंसी है, बिजनेस मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स में एक वैकेंसी, बॉटनी में फोर्टी सेवन है, बोडो में एक है, बंगाली में सिक्सटी फोर है, बैंकिंग में पाँच है, असामीज़ में हंड्रेड सिक्सटी वन है, एंथ्रोपोलॉजी में फोर है, एडवांस बंगाली में एटीन है, एडवांस असामीज़ में वन हंड्रेड फिफ्टीन है, अकाउंटेंसी में दस वैकेंसी है। तो बस मास्टर डिग्री आपका जो है इन सब्जेक्ट्स में होना ज़रूरी है, ठीक है। वैकेंसी जो है कहाँ से है तो आपको पता है कि government of Assam the director of secondary education की तरफ से जो है काफ़ी बड़ी संख्या में वैकेंसी जारी की गई है। अब कई कैंडिडेट जो कि दूसरे राज्यों में जो है वैकेंसी आती है तो उन पर गौर नहीं करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, यदि आप सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो भारत में किसी भी राज्य में अगर अगर आप लोग वहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तो बिल्कुल आप लोगों को करना चाहिए। दूसरे राज्य में भी जो है आप नौकरी करें, क्योंकि आप अगर सोचेंगे कि हमें अपने ही स्टेट में जो है नौकरी मिल जाए तो कई बार जो है ओवर एज भी हो जाते हैं कैंडिडेट, और कई बार जो है सिलेक्शन तक जो है पहुँचते पहुँचते जो है कुछ ना कुछ कंडीशन ऐसी हो जाती हैं कि सिलेक्ट नहीं हो पाते हैं। और आप मेहनती हैं तो किसी भी राज्य में अगर वैकेंसी आती है, आप जो है एक एग्ज़ाम के थ्रू अगर सिलेक्शन पा सकते हैं तो बिल्कुल GOVERNMENT जॉब पाना जो है आज के टाइम में बहुत बड़ी बात है। तो कोई भी राज्य में जहाँ पर आप वैकेंसी निकलती है, सब्जेक्ट है, क्वालिफिकेशन है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तो बिल्कुल करिएगा, ठीक है। तो एक तो ये PGT में वैकेंसी है, TGT में जो वैकेंसी थी वो मैंने लास्ट वीडियो में जो है कवर की थी, दोबारा से मैं आप लोगों को बता दूंगी। इसमें अभी जो है PGT के अंतर्गत ही जो है ये नंबर ऑफ वैकेंसीज 1424 वैकेंसीज हैं। सैलरी जो है यहाँ आप देख लें कि पे ऑफ स्केल जो है कितना रहेगा, तो 22,000 से लेकर 97,000 पर मंथ रहेगा। इसमें जो है 11,800 ग्रेड पे जो है इसमें आ, शामिल है, और साथ में जो है अदर अलाउंसेस जो कि राज्य सरकार के द्वारा दिए होंगे वो भी शामिल होंगे। अब कई कैंडिडेट कहेंगे कि इसमें जो है केवल असम के कैंडिडेट ही आवेदन कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि applications are invited from eligible Indian citizens, ठीक है, और permanent residence of Assam, Assam के कैंडिडेट तो करेंगे ही आवेदन। इसमें भारत में किसी भी राज्य के कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं। कंडीशन मैंने आप लोगों को जो बताई है कि आपके पास जो है employment exchange registration number Assam का होना ज़रूरी है, ठीक है। बस ये कंडीशन जो है वो आपको ध्यान में रखनी है। और उसके बाद जो है एक और 102 नंबर ऑफ वैकेंसी है, ये भी PGT टीचर्स की ही है। यहाँ पर अगर आप असामीज़ मीडियम स्कूल के हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बंगाली मीडियम स्कूल के हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, हिंदी मीडियम स्कूल से पढ़े हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़े हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बोडो मीडियम स्कूल से हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब PGT के लिए तो मास्टर डिग्री बता ही दिया है। और फीस जो है इसमें कितनी लग रही है, तो लास्ट डेट जो है इसकी 15 नवंबर 2024 है। 21 अक्टूबर से आवेदन स्टार्ट हैं, 21 अक्टूबर से आवेदन स्टार्ट हैं और 15 नवंबर लास्ट डेट है। अनरिजर्व कैटेगरी यानी बाहरी राज्य के कैंडिडेट हों या फिर जनरल कैटेगरी जो असम राज्य के हों, 500 रुपीज़ इनको पे होगा। O B C, M O B C, S T, S T, S C, P W D, others, इनके जो है 350 रुपीज़ जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। ठीक है, तो सोच समझ के जो है फॉर्म अप्लाई करिएगा। मेरा काम है आप लोगों को वैकेंसी के बारे में सूचित करना। यहाँ पर जो है ग्रेजुएट टीचर TGT की जो वैकेंसी है तो इसमें भी जो है दो पीडीएफ फाइल हैं, जिसमें सात हज़ार दो सौ उनचास जो वैकेंसी है। सैलरी यहाँ पर देख लें, 14,000 से स्टार्टिंग है, 70,000 तक है और ग्रेड पे 8,700 है। इसमें जो है राज्य सरकार के द्वारा जो अन्य भत्ते हैं वो भी शामिल रहेंगे। और इसमें क्वालिफिकेशन जो है आपके पास जो है ग्रेजुएशन 50% मार्क्स में होने चाहिए, बीएड होना चाहिए या बीटी या डिग्री आपके पास होना चाहिए। ठीक है, इसमें ctet या टेट तो नहीं मांग रहे हैं। यहाँ पर आप देखें जो TGT के टीचर्स की कुल वैकेंसी हैं, कुल वैकेंसी जो है वो 8004 हैं। ठीक है, जिसमें साइंस की 2111 है, ग्रेजुएट टीचर मैथमेटिक्स की 1737 है। आर्ट्स में, आर्ट्स में सभी विषय आ जाते हैं, जैसे कि आर्ट्स के अंतर्गत जो है एसएसटी है, होम साइंस है, ठीक है, फिलोसफी है, सोशियोलॉजी है, साइकोलॉजी है, ये सभी सब्जेक्ट। तो इसमें 3300 जो है वैकेंसी है। हिंदी में 630 है, संस्कृत में 226 है वैकेंसी। बाकी आवेदन करने वाले कैंडिडेट पीडीएफ फाइल जो है वो पूरा पढ़ें। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को online application for the post of PGT and TGT, ठीक है, यहाँ पर क्लिक here to apply यहाँ लिखा हुआ है, बस इस पर जो है क्लिक कर लेंगे और ये जो है पूरा न्यू एंड अपडेट आ जाएगा, जिसमें TGT के लिए ये चारों आप लोगों को क्लिक करके पूरे पढ़ने हैं और PGT के लिए यहाँ पर ये चारों, ठीक है, ये आप देख लेंगे, अपना सब्जेक्ट देख लेंगे, पूरा पढ़ लेंगे। अगर आप सारी कंडीशन पूरा करते हैं तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके अप्लाई कर देंगे। ठीक है, बाकी जो है यहाँ पर किसी भी राज्य के कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को बता दिया कि अगर आप जो है कंडीशन पूरा करते हैं तो। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.